हालो फ्रेंड्स आज मैं बनाने वाली हूँ ओरियो बिस्किट के मोदक और इन मोदक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैकेट ओरियो बिस्किट का यूज किया है और एक पैकेट से हमारे चार मोदक रेडी हो जाएंगे तो चलिए हम मोदक बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो बिस्किट है इसको हम किसी बोल में निकाल लेंगे और जो क्रीम है बिस्किट की इसको हमें बिस्किट से अलग कर देना है किसी अलग कटोरी में निकाल देना है क्योंकि ये जो क्रीम है इसको हम मोदक की फिलिंग के लिए यूज करेंगे अब जितनी भी क्रीम है हमने बिस्किट से सब निकाल कर वो एक अलग कटोरी में रख लिए अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच नारियल का बुरादा जिसको हम डेसिकेटिड कोकोनट भी बोलते हैं इसी के साथ मैं इसमें डालने वाली हूँ काजू, बादाम और किश्मिश इसको मैंने बारीक काट लिया है और अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे ये जो हमारा मिक्षेर रेडी हुआ है करीम का ये हमारे मोड़क की फिलिंग है और जो Oreo biscuit जो हमारे बचे हैं बिना क्रीम के इसको mixi में आप अच्छे से पीस लें बहुत बारीक पाउडर बना लें आप और अब जो ये हमने Oreo biscuit का पाउडर रेडी किया है इसमें हम दूट डालेंगे दूट डाल कर इसको हम गून देंगे इसको गूनने के लिए मैंने यहाँ पे 7-8 चमच दूट के डाले हैं और बड़े बड़े चमच दूट के निडालने जो घर में हम नॉर्मल खाने का चमच यूज़ करते हैं उससे हमको दूट नापना है तो वो वाला चमच से आप दूट डालेंगे और 7-8 चमच दूट के इसमें डल जाएंगे दूट डालने के बाद हमने इसको अच्छे से गूनना है और ये तो रेडी हो गया अब जो साचा है हमारा मोदक का इसमें हम ऑल लगा लेते हैं ताकि जो मोदक हम बनाएंगे वो निकालते समय चिपके ना अब जो हमने ये ओरियो का आटा बनाया है गून कर अच्छे से हम इसको भरेंगे तो इससे तो हम बाहर की लेयर बनाएंगे जो मोदक है वो बाहर से जो दिखेंगे वो ओरियो के दिखेंगे ब्लैक कलर में और अंदर हम करेंगे फिलिंग क्रीम की जो हमने रेडी करी थी जिसमें हमने नारियल का बुरादा डाला था और ड्राइ फ्रूट्स डाले थे तो ये हमने फिल कर दिया Oreo इसमें अब ये जो फिलिंग है ये इसके बीच में जाएगी और फिलिंग भरने के बाद हम फिर से जो हमने ये Oreo का डोग बनाया था उपर से इसको हम कवर कर देंगे कर दो ये आंदी हम आएगार गärगी maintenant अखे झाल झाल